AJMER की पोक्सो एक न्यायालय संख्या एक में पाँच वर्षीय नाबालिग के साथ दुष्कर्म की वारदात को अंजाम देने वाले मामले में अहम फैसला सुनाते हुए आरोपी को अंतिम सांस तक जेल में रहने की, साथ ही आरोपी पर सत्तर हजार रुपए का आर्थिक दंड भी लगाया गया है। आरोपी पड़ोस में ही रहने वाला है और उसने नाबालिग को टॉफी और पानी पताशे खिलाने के बहाने अपने पास बुलाया और उसे अज्ञात स्थान पर ले जाकर उसके साथ घिनौनी वारदात को अंजाम दिया।
जी सर आ, किस तरीके की सज़ा सुनाई गई?
हाँ जी देखिए, आज पोक्सो कोर्ट के विशेष न्यायाधीश श्री बन्नालाल जी जाट द्वारा पोक्सो एक्ट के आरोप आरोपी को अंतिम सांस तक की लाइफ इम्प्रिजनमेंट की सजा से दंडित किया और सत्तर हजार रुपये के अर्थदंड से दंडित किया है। हाँ, प्रकरण में घटना अनुसार परिवादिया ने श्रीनगर थाना क्षेत्राधिकार की रहने वाली ने एक रिपोर्ट इस आशय की दर्ज कराई कि उसकी बच्ची घर के बाहर खेल रही थी और वहीं के रहने वाले व्यक्ति जो उसके समाज बंधु भी थे, उस बच्ची को पानी पता से चॉकलेट दिलाने के बहाने ले गया और पहाड़ी क्षेत्र में ले गया और बच्ची के साथ दुष्कर्म दुष्कर्म किया। बच्ची जब रोती हुई रास्ते में उसकी माँ को मिली तो उसकी माँ को उस बच्ची ने अपनी घटना, अपने बारे में जो हुई घटना के बारे में उसको बताया और बच्ची की स्थिति उस वक्त बहुत चिंताजनक थी। तत्काल उसे थाने ले गए, थाने से उसको तत्काल श्रीनगर अस्पताल में भर्ती कराया और चूँकि उस बच्ची की स्थिति ज़्यादा चिंताजनक थी इसलिए उस बच्ची को उस पुलिस वाले तत्काल जेलन अस्पताल लेके गए और बच्ची कम से कम चार दिन अस्पताल में भर्ती रही और पुलिस ने अस्पताल में बच्ची के बयान लिए और प्रकरण में पुलिस ने एक महीने चार दिन के अंदर माननीय न्यायालय के समक्ष आरोप पत्र पेश किया और माननीय न्यायालय ने भी प्रकरण में तत्परता दिखाते हुए सात माह तेईस दिन के अंदर इस प्रकरण का फैसला कर निस्तारित किया। अभियोजन पक्ष की ओर से प्रकरण के अंदर अठारह गवाह अठारह गवाह और अट्ठावन दस्तावेज प्रदर्शित कराए गए और पुलिस ने भी तत्परता दिखाते हुए घटनास्थल पर एफएसएल टीम को बुलाया। एफएसएल टीम मौके पर पहुँची। एफएसएल टीम ने घटनास्थल पर जो साक्ष्य थी वो साक्ष्य को ली और घटनास्थल की वीडियोग्राफी कराई, फोटोग्राफी कराई। वीडियोग्राफी, फोटोग्राफी और घटनास्थल से जो साक्ष्य ली उस साक्ष्य से भी डीएनए और एफएसएल रिपोर्ट से भी घटना की पुष्टि हुई। उन सब चीज़ों को आधार मानते हुए आज माननीय न्यायालय ने अभियुक्त को अंतिम से अंतिम सांस तक की सजा से दंडित किया है।
सर कोई टिप्पणी?
माननीय न्यायालय ने कहा कि जिस प्रकार से एक पड़ोसी ही एक व्यक्ति का बहुत सच्चा साथी और हमदर्द होता है और पड़ोसी बुरे वक्त पे हर व्यक्ति के साथ आता है, अगर पड़ोसी ही इस प्रकार का कृत्य करे तो लोग बाग अपने पड़ोस में रहने वाले व्यक्ति पर अविश्वास और संदेह उत्पन्न हो जाएगा और कोई भी किसी प्रकार के पड़ोसी पर कोई विश्वास नहीं करा जाएगा, क्योंकि पड़ोसी का रिश्ता एक बहुत आत्मीयता वाला और संवाद वाला रिश्ता होता है जिस पर सहजता से हर व्यक्ति विश्वास करता है। उसने उस रिश्ते को और पड़ोस में रहने वाले रिश्ते को शर्मसार किया और इस प्रकार के व्यक्ति के साथ किसी भी प्रकार का नरमी का रुख नहीं अपनाया जा सकता।